दोस्तों, आज के वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं Redmi Note 10 के साथ लॉन्च होने वाला Redmi 10 Prime का, जो कुछ दिनों पहले इंडोनेशिया पे लॉन्च हुआ है, और इसके साथ कंपेयर करेंगे Redmi Note 10 का। Redmi 10 का कुछ स्पेसिफिकेशन बता देते हैं। MIUI 12.5 के साथ Android 11 out of the box आया है और प्रोसेसर के मामले में MediaTek Helio G88 recently launched processor है। ये प्रोसेसर कितना पावरफुल है, कितना डिस्प्ले सपोर्ट करता है, क्या कुछ नहीं, क्या कुछ है इसमें, सारे के सारे स्पेसिफिकेशंस कंपैरिजन मैं 678 के साथ कर चुका हूँ, जो मेरे चैनल पे आप लोगों को मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बातचीत को स्टार्ट करते हैं लॉन्च डेट से। Redmi Note 10 launch हुआ है फोर्थ मार्च 2021 को। Redmi 10 Prime launch होने वाला है अगस्त महीने का एंड या सितंबर महीने का पहले पहले ही। डिस्प्ले टाइप की बात करेंगे तो दोनों फ़ोन पे ही फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले दिया गया है, मगर Redmi Note 10 पे सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है और Redmi 10 Prime IPS LCD panel के साथ आता है। और स्क्रीन साइज़ की बात करेंगे तो Redmi Note 10 पे 6.43 इंच का डिस्प्ले है और Redmi 10 Prime पे 6.5 इंच का फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले है। अब स्क्रीन रिफ्रेश रेट यहाँ पे डिफरेंस है थोड़ा सा। जो Redmi Note 10 है उस पर 60 हर्ट्ज़ का पैनल दिया गया है, मगर Redmi 10 Prime जो है वो एडेप्टिव 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आया है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन की बात करेंगे तो दोनों फ़ोन पे ही कॉर्निंग की तरफ से आने वाला कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन यूज़ किया गया है और दोनों फ़ोन पे ही बिल्ड क्वालिटी के मामले में पॉलीकार्बोनेट बैक के साथ आया है। बिल्ड क्वालिटी के मामले में दोनों फ़ोन एक जैसा ही है। अब आते हैं मेन चीज़ जो है फ़ोन का प्रोसेसर। Redmi Note 10 पे यूज़ किया गया है Qualcomm की तरफ से आने वाला Qualcomm Snapdragon 678 और Redmi 10 Prime पे यूज़ किया गया है MediaTek Helio G88। इन दोनों प्रोसेसर के कंपैरिजन पूरा वीडियो मेरे चैनल पे है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक लगा दूंगा, आप जाके देख लेना। तो इस मामले में Qualcomm Snapdragon 678 थोड़ा सा बेटर प्रोसेसर है Helio G88 के मुकाबले। अब आते हैं कैमरा पे। दोनों फ़ोन पे ही क्वाड कैमरा सेटअप के साथ आया है और Redmi Note 10 पे 48 मेगापिक्सल का Sony IMX582 sensor use किया गया है। उसके साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया गया है। जो Sony IMX582 है इसका इमेज आउटपुट बहुत बढ़िया निकल के आता है Redmi Note 10 पे। अब Redmi 10 Prime की बात करेंगे तो यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का एक मेन कैमरा दिया गया है जो 1.8 एपर्चर के साथ आया है, मगर कौन सा लेंस के साथ आया है ये बताया नहीं गया है। हो सकता है सैमसंग का कोई लो बजट का कोई लेंस, नहीं तो ओमनी विजन कैमरा के साथ आया है, लेंस के साथ आया है ये 50 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा। उसके उसके साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो भी चिपकाया गया है इस फ़ोन पे।
कैमरा कंपैरिजन पूरा रियल लाइफ पे टेस्ट करने के बाद पता चलेगा कि कौन सा फ़ोन का कैमरा बेटर परफॉर्म करता है। सेल्फी की बात करेंगे तो Redmi Note 10 पे दिया गया है 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और Redmi 10 Prime पे दिया गया है सिर्फ 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। बैटरी कैपेसिटी के बारे में बात करेंगे तो दोनों फ़ोन पे ही 5000 थाउज़ेंड एम एच का बैटरी दिया गया है, मगर डिफरेंस जो है वो है चार्जिंग स्पीड पे। Redmi Note 10 पे यूज़ किया गया है एक 33 वाट का फास्ट चार्जर जो कि बॉक्स के अंदर आता है, और Redmi 10 Prime पे दिया गया है 18 वाट का फास्ट चार्जर, वो भी बॉक्स के साथ आता है। मगर Redmi Note 10 का जो 33 वाट चार्जर है ये डेढ़ घंटे के आसपास फ़ोन को पूरा फुल चार्ज कर देता है, और Redmi 10 Prime का जो 18 वाट है वो फुल चार्ज करने में लगभग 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 दो घंटा दस पंद्रह मिनट ले लेता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों फ़ोन ही out of the box Android 11 के साथ आता है, मगर Note 10 पे मिलता है हम लोगों को M I twelve, M I twelve point five का अपडेट आने ही वाला है, और Redmi 10 Prime पे मिलता है M I twelve point five out of the box. अब आते हैं मेन मुद्दे की बात, वो है price. Redmi Note 10 launch जब हुआ था four plus sixty four G B पहले मिलता था बारह हज़ार रुपये में, मगर अभी प्राइस बहुत हाइक हो गया है और साढ़े तेरह हज़ार पे मिलता है। Redmi 10 Prime जो है वो four plus sixty four G B variant मिलेगा बारह हज़ार रुपये में, four plus one twenty eight G B मिलेगा तेरह हज़ार रुपये में, और six G B plus one twenty eight G B variant Redmi Note ten का भी मिलता है साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये में, और six G B plus one twenty eight G B Redmi ten Prime का मिलेगा पंद्रह हज़ार रुपये में। तो दोनों का प्राइस का थोड़ा सा डिफरेंस है। तो अब कंक्लूजन पार्ट पे आते हैं, कौन सा फ़ोन कौन सा डिपार्टमेंट पे बेटर है। तो डिस्प्ले टाइप के मामले में Redmi Note 10 बेटर है क्योंकि यहाँ पे सुपर एमोलेड डिस्प्ले यूज़ किया गया है। प्रोसेसर के मामले में Qualcomm Snapdragon six seventy eight Helio G eighty eight से बेटर है। प्रोसेसर यहाँ पे Redmi Note 10 पे बेटर है। सेल्फी कैमरा यहाँ पे 13 मेगापिक्सल दिया गया है Redmi Note 10 पे, जो कि बेटर है। और जो मेन एक चीज़ है, जो हैंडी फीचर है आजकल का, वो है charging speed. Redmi Note 10 पे दिया गया है 33 वाट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर, यह भी एक हैंडी फीचर है जो कि बेटर है Redmi Note 10 पे। Redmi 10 Prime पे जो बेटर है वो एक ही चीज़ है, वो है screen refresh rate, adaptive 90 hertz refresh rate. I hope आप लोगों को समझ में आ गया है कि कौन सा फ़ोन बेटर है। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना। Thank you, thank you for watching.